आज से चार साल पीछे 2019 में बॉलीवुड के अंदर बहुत सारी बड़ी बड़ी मूवीज रिलीज होती हैं, जिनका शोर बहुत ज्यादा हुआ करता था पब्लिक के बीच में। लेकिन पता है, इन सब खरगोशों के बीच से बाहर निकल के रेस एक कछुआ जीत गया था। बात कर रही हूँ मैं उरी द फिल्म की, ऐसा सिनेमा जो शायद रियलिटी पे भी भारी पड़ जाए। सिर्फ 25 करोड़ बजट वाली फिल्म ने साढ़े तीन सौ करोड़ का बिजनेस कर दिया। गुड न्यूज, वो सेम मेकर्स अब दोबारा ठीक उसी सब्जेक्ट पे एक नई फिल्म के साथ वापस लौटे हैं। tejas नाम शायद बिल्कुल नहीं सुना होगा, हाइप क्यों नहीं है उसका दोष देने के लिए बहुत सारे रीजंस हैं, लेकिन फिल्म में वाकई कुछ दम है या फिर सिर्फ उरी का नाम बदनाम किया है इसने, चलो बताती हूँ। तो बॉस, इंडिया का एक तेज दिमाग ऑफिसर फंस गया है पाकिस्तान के अंदर, चारों तरफ आतंकवादी हैं और गले पे एक मोटा नुकीला चाकू। लेकिन कैमरा चालू होते ही मोर्स कोड में आंखों की जुबान से बताता है, मेरे पास है एक खतरनाक इन्फॉर्मेशन, बचा लो मुझे। रोड से जाएंगे तो ऑफिसर की जान पक्का गवाएंगे, आसमान से उड़ गए तो देश का बेटा और इज्जत दोनों वापस लाएंगे। अब क्या करना चाहिए? उरी का फेमस डायलॉग याद आता है, ये नया हिंदुस्तान है, घर में घुस के मारता है। लेकिन जंगल में भेड़ियों के झुंड के बीच से उनका फेवरेट खिलौना बाहर निकालना, सबसे पहले तुम्हारा हाथ कटेगा, उसके बाद गला, फिर पूरा शरीर। मतलब पाकिस्तान में घुसना, वो भी सीधा आतंकवादियों के झुंड के बीचों बीच। ये मिशन नहीं सुसाइड मिशन होगा, मरने वाले एक नहीं दो हो जाएंगे। कौन करेगा ये मिशन? कोई नहीं बोलने से पहले चलो आपकी मुलाकात कराती हूँ सुपर हीरो tejas से। बंदी जमीन पर नहीं आसमान में उड़ती है, पायलट मत बोलना, ये खुद को देश का सिपाही समझती है, मौत से डर कभी लगा नहीं और जिंदगी से ये खुद नाराज है। क्या बोलते हो, एक अकेली सब पे भारी? पहले जरा ढंग से सोच लो, भेड़िया तो शायद फिर भी माफ कर दे, लेकिन चलती फिरती किलिंग मशीन, टेररिज्म, इसकी कोई वैक्सीन नहीं है। हाँ तो बॉस, कहानी सुन के सच में मजा आया होगा, thank you, वो मेरा टैलेंट है, लेकिन कहानी बताने में और दिखाने में बहुत फर्क होता है। देखो, बिना किसी फिल्टर के बोलती हूँ आपसे, tejas के पास वो सब कुछ है जो आप एक प्रॉपर देशभक्ति फिल्म के अंदर ढूंढना चाहते हो, और यही चीज इस फिल्म की सबसे बड़ी कमजोरी है, क्योंकि पूरे दो घंटे एक सेकंड भी कुछ सरप्राइजिंग नहीं लगेगा, सब कुछ पहले से ही पता है आपको। हंड्रेड परसेंट प्रिडिक्टेबल सिनेमा है, जैसे मानो देखी दिखाई फिल्म को दूसरी तीसरी बार रिपीट पे देख रहे हो, नया इसमें कुछ भी नहीं है, जीरो परसेंट। उरी में vicky kaushal ने पब्लिक को दिया था ऐसा लाइफ टाइम एक्सपीरियंस जिसको आज दोबारा थिएटर में देखने को बोला जाए हर कोई टिकट बुक करेगा। लेकिन tejas को पहली बार देखते टाइम ही आपको ऐसा लगेगा ये पांच दस पेट्रियाटिक फिल्मों का मिक्सचर है, मिक्सी में डाला और घुमा दिया, लो हो गई tejas तैयार। उरी से आपने सब कुछ उठा लिया जिसको पब्लिक देखना चाहती है, लेकिन जो पीछे छूट गया वो है उसका दिमाग। फिल्म बनाने वाला डायरेक्टर तो अलग है ना बॉस। उरी तो जमीन पे चलने वाली फिल्म थी, आपके पास tejas में तो आसमान का बोनस था, एयरफोर्स का यूनिक एक्सपीरियंस जो इंडियन सिनेमा में आज तक नहीं मिला। बट चांस मिस्ड, ना तो एयरफोर्स का इस्तेमाल हुआ और ना ही कोई इंस्पायरिंग कहानी है, डायलॉग्स भी पुराने हैं और फीलिंग्स भी खाली हैं। बस अच्छा है तो kangana ranaut का परफॉर्मेंस, सैडली जिसकी आदत हो गई है ऑडियंस को, अच्छा तो हर बार होता है, कुछ नया कब मिलेगा। तनु वेड्स मनु वाली कंगना का कमबैक चाहिए हर किसी को अब। पेट्रियोटिज्म ज़रूरी है हंड्रेड परसेंट, लेकिन सिनेमा में वैरायटी उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है फॉर ऑडियंस। मेरी तरफ से tejas को मिलेंगे पाँच में से डेढ़ स्टार्स, एक तो कंगना के एफर्ट्स के लिए और आधा दो घंटे में पूरी फिल्म खत्म, fast screen play, zero boring scenes. Negatives में रिपीटेटिव कहानी कुछ नया नहीं है। दूसरा, एयरफोर्स का यूनिक टॉपिक आसमान की लड़ाई का सही ढंग से नो इस्तेमाल। तीसरा, राइटिंग बहुत पुअर है, एक भी डायलॉग फिल्म का थिएटर से साथ घर लेकर नहीं जाओगे और आधा उरी वाले इमोशंस खा गए, सेम टॉपिक नो फीलिंग्स। अच्छा होगा विद फैमिली घर पे उरी को दोबारा देख लो टीवी पे, थिएटर जाओगे उसी उम्मीद के साथ तो ठगा हुआ महसूस करोगे, आगे आपकी मर्जी। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.